तो बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही रसीली gulab jamun हम इजी घर पे बना के तैयार करेंगे और इसे ढेर सारा बनाएंगे। और देखिए जैसे कि हमने बड़े से कंटेनर में रखा है, बड़े बड़े gulab jamun बिल्कुल मार्केट में जिस तरह से मिलते हैं बन के तैयार हुए हैं और बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ कि इतने सॉफ्ट, इतने रसीले बन के तैयार हुए हैं। देखिए आपको देखने से ही पता चल रहा होगा। और इसे हमने घर पे ही बना के तैयार किया है, हमें बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे हम फ्रेंड बना लेते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसे देखें। उसके लिए हमने दो कप दूध लिया है और ये हमने अमूल्य का मिल्क पाउडर लिया है जो कि मीठा होता है, लेकिन इसको बनाना बहुत ही आसान है। थोड़ी सी चिपकते हैं, लेकिन इसे जब बनाएंगे ना तो आपके gulab jamun इतने टेस्टी बन के तैयार होंगे कि आप एक बार खाने के बाद दोबारा आप बाज़ार से नहीं लाओगे, इसी को बना के घर पे खाओगे। तो ये हमने ठंडा दूध लिया था दो कप, और दो कप दूध में हमने पूरे मिल्क पाउडर को डाल दिया सौ ग्राम और अच्छे से हम मिला लेंगे ताकि इसमें लम्स या गुठली ना पड़े। अब देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है, ये बिल्कुल लम्स फ्री हो गए हैं। तो अभी हम इन्हें डाल देंगे पैन में। पैन में हमने डाल दिया और एक चम्मच हमने इसमें घी भी डाला था क्योंकि इसमें फैट नहीं होते हैं, तो थोड़ा फैट के लिए इसमें हमने एक चम्मच घी डाला है। अब हमें क्या करना है, कंटिन्यू चलाते हुए दूध को बॉईल करना है। और दूध को मैंने पाँच मिनट इस तरह से चलाते हुए पकाया। देखिए पाँच मिनट में दूध बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। तो हमें इसकी रबड़ी बना के तैयार करनी है, लेकिन हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना इस तरह से ताकि इसकी रबड़ी जो है अच्छे से बन पाए और ये तले में चिपके नहीं। साइड को जो लगे होंगे उसे भी हम इस तरह से खरोचते हुए और इसे बना के तैयार करेंगे। और देखिए कुछ ही देर में पाँच से सात मिनट लगे और ये देखिए रबड़ी कैसे बन के तैयार हुई है। देखने से आपको पता चल रहा है कि बिल्कुल मार्केट की तरह रबड़ी बन के तैयार हुई है, वो भी बहुत ही जल्दी। और इतने रबड़ी में करीबन आप एक केजी तक आप gulab jamun बना के तैयार कर सकते हैं। तो रबड़ी बन के तैयार हो गई तो उसे मैं ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो एक पतीले में नाप कर एक कप हमने चीनी डाला।
कप से
इसमें हम डेढ़ कप पानी डालेंगे और पानी डाल के इसे बॉईल कर लेंगे। तो ये हमने डेढ़ कप पानी डाल दिया है और इसे हमारी चाशनी बन के तैयार हो जाएगी। इसे हम उबालेंगे पहले, तो हाई फ्लेम पे पहले हम चीनी को मेल्ट कर लेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम जो है मीडियम कर देंगे और मीडियम आंच से तीन से चार मिनट इसे हम बॉईल होने देंगे। फ्लेवर के लिए दो इलायची को कूट के डाल दिया है, इससे अच्छे फ्लेवर आ जाते हैं। तो आप जैसा फ्लेवर चाहे, जो पसंद करते हैं, आप उस फ्लेवर में इसे बना सकते हैं। तो मैंने इलायची को कूट के ही डाल दिया है। अब देखिए चाशनी में उबाल आने लगा है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। दो से तीन मिनट पकाएंगे और चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। चाशनी हमें बिल्कुल चिपचिपी सी बनानी है, कोई तार वाली चाशनी हमें बना के तैयार नहीं करनी है। और तीन मिनट हो गए हैं तो मैं चाशनी आपको चेक करके बताऊंगी। तो इस तरह से हाथों में लगाएंगे तो आपको बिल्कुल थोड़ा सा ऑयली ऑयली जैसा महसूस होगा। ये चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। ऐसे चाशनी में जब बनाएंगे तो आपके gulab jamun बहुत ही रसीले बनेंगे।
और जो हमने मावा बना के रखा था, देखिए बिल्कुल से ये ठंडे हो गए हैं। अब इसे हमें बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। जो इनके दाने बने हैं तो इनको हथेली के सहायता से इस तरह से रगड़ रगड़ के और बिल्कुल सॉफ्ट या चिकना बना लेंगे। तो ये थोड़ी मीठी होती है क्योंकि इसमें चीनी होते हैं तो इसलिए हाथों में ये चिपकते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, जब इसके gulab jamun बना के एक बार आप खा लोगे ना तो यकीन मानिए आप बाज़ार के gulab jamun खाना भूल जाओगे, इतनी ये टेस्टी बन के तैयार होती है। तो बस इसे दो से तीन मिनट मसलेंगे तो बिल्कुल ये चिकने हो जाएँगे। और देखिए चिकने हो गए हैं। तो जैसे कि ये मीठा है इसलिए थोड़ा सा गीला गीला दिख रहा है। तो बाइंडिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ मैदा। तो ये हमने दो चम्मच इसमें मैदा डाल दिया है। ज़रूरत पड़ने पे मैं इसमें एक चम्मच और मैदा डालूँगी। इससे बहुत ही अच्छे से बाइंडिंग हो जाती है। और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसके दाने जो है बिल्कुल सॉफ्ट से हो गए हैं। तो मैदे को भी डाल के उसी तरह से हम मिक्स करेंगे। और मिक्स करने से आपको पता चल रहा होगा थाली में कि बिल्कुल चिकना सा यानी सॉफ्ट सा हो गया है। जो इसके दाने हैं बिल्कुल नरम यानी बिल्कुल सॉफ्ट से चिकने हो गए हैं। इसी तरह का हमें चाहिए। तो इधर हमने बना लिया है और देखिए हमने इसमें तीन चम्मच मैदा डाल के मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून बैकिंग सोडा। इससे ना हमारे gulab jamun बहुत अच्छे से फूल जाएँगे। डाल के इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब देखिए हाथों में चिपक रहे हैं तो थोड़ा सा हम एक चम्मच के करीब इसमें घी डालेंगे और घी डालने से ही चिपकेंगे नहीं। एक चम्मच हमने इसमें घी डाल दिया है और इसे अच्छे से समेट लेते हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट से हो गए हैं और बिल्कुल अच्छे से ये फूले फूले से भी हो गए हैं। घी डालते के साथ ही देखिए बिल्कुल चिपकना बंद हो गया है और इजी बिल्कुल अच्छे से थाली को छोड़ने लगे हैं। बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट से बन के तैयार हुए हैं। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा। इसका जब मैं रोल बना रही तो बिल्कुल चिकनी सी ये रोल बन के तैयार हुई है। अभी मैंने सभी को इकट्ठा कर लिया है और थोड़ा सा इसमें gulab jamun का शेप बनाने के लिए निकाल के और इसे गोल करके इसे चेक कर लेंगे ताकि इसमें कोई क्रैक ना हो। क्रैक होंगे तो इसमें थोड़ा सा और हम मैदा डाल सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल क्रैक नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल क्रैक फ्री ये gulab jamun बन के तैयार हुए हैं। तो आप इस तरह से सिलेंडर का शेप में भी बना सकते हैं या फिर आप गोल भी बना सकते हैं। तो मैं इसे दोनों ही शेप में बना के तैयार करूँगी क्योंकि मेरे बच्चों को ज़्यादातर गोल ही पसंद पड़ता है। तो पाँच से छः हम इस तरह का सिलेंडर का शेप में भी बनाएँगे और बाकी को हम गोल में बनाएँगे। और बिल्कुल चिकनी हुई है, देखिए इसमें क्रैक भी नहीं है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। सारे gulab jamun को बना के हम प्लेट में पहले रख देते हैं और ये देखिए, देखने से ही आपको पता चला कि बिल्कुल चिकने चिकने से gulab jamun बन के तैयार हुए हैं। तो जैसे हमने 100 ग्राम लिए थे मिल्क पाउडर और 100 ग्राम में एक के जी से डेढ़ के जी तक आपके gulab jamun मीडियम साइज़ के बन जाएँगे। बाज़ार से लाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने तेल रखा है कढ़ाई में और जैसे हम डाल रहे हैं gulab jamun तो इसमें छोटे छोटे बुलबुले निकल रहे हैं। तो अभी मैं सारे gulab jamun के इसमें डाल देते हैं। अब जैसे कि ये जो मिल्क पाउडर था हमारा मीठा था तो थोड़ा सा इसमें डॉट डॉट पड़ जाते हैं तलते समय।
और डालने के बाद थोड़ा सा इसे चम्मच इस तरह से चला देंगे। ये देखिए, जैसे हमने डाला तो थोड़ा डॉट पड़ गया था। अभी हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है और थोड़ा जैसे ऊपर से सिक जाएंगे उसके बाद हम गैस का फ्लेम जो है मीडियम से कम कर देंगे और इसे हमें दो से तीन मिनट लगेंगे फ्राई करने में। बिल्कुल हल्के आंच पे इसे हम फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक ये सिक जाए और पक जाए। साइज भी देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से फूल गए हैं और बड़े-बड़े साइज हो गए हैं, यानी जितनी बड़ी हमने बनाई थी gulab jamun उससे डबल हो गए हैं। बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अब बिल्कुल क्रैक नहीं है इसमें, तो बिल्कुल ये फटे हुए नहीं है। देखिए, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है gulab jamun बना। बस इस तरह हमें किसी भी स्पैचुले से ऊपर ऊपर तक इस तरह से तेल को डालिए या फिर इसे गोल गोल घुमाते रहिए ताकि एक सा कलर आ जाए। जब एक सा ही कलर आ जाएगा बिल्कुल gulab jamun के जैसा, तब हम इसे निकालेंगे। थोड़ा सा और हमने डार्क कर लिया है तो बिल्कुल परफेक्ट आ गए हैं ये gulab jamun के। देखिए, तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और जितने सारे gulab jamun हैं सभी को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। gulab jamun को फ्राई करने के बाद गुनगुने चाशनी में इसे हम डिप कर देंगे। तो हमने पतीले से चाशनी को निकाल के एक बड़े से कंटेनर में इस तरह के रख दिया है ताकि इसमें gulab jamun को इजली हम अच्छे से भिंगा पाएँ। चेक करके भी मैं दिखा रही हूँ और एक घंटे के लिए gulab jamun को छोड़ देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से चाशनी को अपन अंदर सोक कर लें। और इधर देखिए एक घंटा हो गया, gulab jamun बिल्कुल अच्छे से चाशनी में डूब चुके हैं, अंदर चा, चाशनी को इसने सोक कर लिया है। gulab jamun हमारे देखिए बड़े-बड़े से हो गए हैं, बिल्कुल जिस तरह से मार्केट में मिलते हैं। इसने अपने अंदर बहुत अच्छे से जो रस्से हैं उसको सोक किया है और दिखने से बहुत ही सॉफ्ट से बन के तैयार है। ये देखिए रस्से तो देख ही रहे हैं आप कि कितने इसमें से निकल रही है चाशनी। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। तो एक बर्तन में मैंने gulab jamun को निकालिया, मैं काट के भी दिखा रही कि कितनी ये सॉफ्ट, कितने ये रसीले बन के तैयार हुए हैं। ये देखिए, देखने से ही आपको पता चल रहा हो कितने अच्छे से फूले हुए हैं, अंदर तक रस्से भरे हुए हैं इसमें। तो इस तरह से आप भी बनाइए। अगर recipe आपको अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।